आर्पी भारत केवल ख़बर हैं और कुछ नहीं नवश्कार मैं गूँ अंचली आर्पी भारत मैं आपका स्वागत करते हूँ तो चले शुडात करते हैं आज की इसी खास ख़बर से पश्चिप बंगाल के आसनसोल अनुमंडलिया शेतर के बर्नपुर में मातमा गांधी हाई स्कूल के हेड मास्टर जैनुल आबेदीन के होसले की दाद देनी होगी जहां कॉरना वारे से लड़ने को लेकर सारे स्कूल बंद हैं वही हेड मास्टर जैनुल आबेदीन ने स्कूल को खोल कर अनाज लेकर बैटी हैं कि उनके स्कूल के कोई भी चात्र के परिजन अगर स्कूल में आते हैं तो उन्हें राशन दे पाएं और उनके परिजन जब स्कूल में नहीं पहुंचे राशन लेने तो दूर दूर गाउं तक चलकर टोटो की जरीए हेड़ मास्टर ने सभी बच्चों के घरगल जाकर आशन पहुंचाने का कारे किया यह बहुत ही सरानिय कदम है और इससे और भी स्कूल के शिक्षकों को सीख लेने की जरूत है हेड़ मास्टर का कहना है कि जब तक लोकडाउन रहेगा तब तक स्कूल में ऐसे ही आकर अकेले बैठे रहेंगे ताकि हमारे स्कूल में ग्रामीड शेतरों की बच्चे पढ़ते हैं उन्हें खाने पीने की कोई दिक्कत ना आए स्कूल प्रशाशन भी हेड़ मास्टर की इस तरह की योगता को देखते हुए सबी ने उनका साथ दिया पश्चम बंगाल से फिरोज खान की रिपोर्ट अधिन बटने का यह मिड्य मिल में चावल और आलू बटने का तिन तिन किलोग हर बच्चे को पांच से खलास से लेकर पर आठ खलास कर चुकि मेरा हाईर से एंडरी स्कूल है महत्मा गांधी हाई स्कूल तो 5 से 8 तक मेरा 716 बच्चे हैं यहाँ पर हम लोग 694 बच्चे को पांच गिन में बाढ़ चुके थे लेकिन गरीब बच्चे हैं और कुछ बच्चे ट्रेस नहीं हो रहा है थे उसमें से ग्यारथों को हम लोग ट्रेस किये केलिफूनिक या जा जा करके हम लोग खूद मना जब प्रजेक्ट आया उस वक्स उससे पहले हम और मुकेसर जा ज साथ मिश्टारी जीत मंडा ने हमारे स्कूल के प्रजेट साथ बहुत ज्यादे में बहनत किये थे खुद आगा करके डेली सुबा आकर रिपोर्ट लेते थे साम आकर रिपोर्ट लेते थे चुकि वह एक टीचर है उनको भी मिड़े मिल बातने जाना था प्रजेट साब को लेकि सुबा साम आते है तरीकों अभी स्कूल इसलिए खुले है कि कुछ बच्चे बच गये हैं साथ कही तीस तारी तक आ जाए हम लों तो इंफर्म किया है कि तीस तारी तक बटेगा इसके लिए हम लोग मतलब करीब दस बई से साड़ा दस बई से हैं तीन-चार बई तक निदी में है